हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आटे के हलवे की रेसिपी। आटे का हलवा खाना सभी को पसंद है। आज मैं आपको बताऊंगी परफेक्ट नाप के साथ आटे का हलवा कैसे बनाएं। अगर आप इस तरह से आटे का हलवा बनाएंगे तो सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। चलिए शुरू करते हैं बनाना। आटे का हलवा बनाने से पहले एक बर्तन से नाप सेट कर लीजिए, जिससे आप सारा मेज़रमेंट करेंगे। आप चाहे एक कटोरी ले लीजिए, चाहे एक कप, आपने सारा मेज़रमेंट इसी बर्तन से करना है। मैंने जहाँ पर दो कटोरी पानी लिया है। हमने पानी का हाफ चीनी डालना है, जहाँ पर मैं एक कटोरी चीनी डालूंगी। दोनों चीज़ें ऐड करने के बाद इंडक्शन को ऑन कर देंगे। आप ध्यान रखें कि हमने चीनी की चाशनी नहीं बनानी, सिर्फ इसे पिघलाना है। जैसे ही हमारी चीनी पिघल जाएगी हम इंडक्शन को बंद कर देंगे। देखिए हमारी चीनी अच्छी तरह से पिघल चुकी है। दूसरी तरफ एक पैन लेंगे और उसमें आटा डालेंगे। हमने जितनी चीनी ली थी उतना ही आटा ऐड करना है। मैंने पैन में पहले घी ऐड नहीं किया है। मैं आटे को दो से तीन मिनट तक ड्राई रोस्ट करूंगी। बहुत से लोग आटे को डायरेक्ट घी में भूनते हैं। अगर आप इस तरह से आटे को पहले ड्राई रोस्ट करेंगे तो हलवे का टेस्ट बढ़ जाएगा। इसलिए आप एक बार इस तरह से आटे का हलवा बनाकर ज़रूर ट्राई करें। दो से तीन मिनट तक आटे को मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और आटे से एक हल्की सी खुशबू आनी भी शुरू हो गई है। अब हम आटे को एक प्लेट में निकाल लेंगे। सेम पैन लेंगे जिसमें मैंने आटा भुना था और उसमें घी ऐड करेंगे, जहां पर मैंने एक कटोरी का तीन चौथाई घी लिया है। अगर आपको गुरुद्वारा साहिब वाला कड़ाह प्रसाद पसंद है तो आपने एक कटोरी आटे के लिए एक कटोरी घी लेना है। बाकी का घी बाद में डालेंगे। मैं जहाँ पर देसी घी का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हलवा देसी घी में ज़्यादा टेस्टी बनता है। घी हमारा पिघल चुका है। अब मैं इसमें काजू और बादाम डालूंगी और इन्हें हल्का सा फ्राई कर लूँगी। इस समय हमारा घी ज़्यादा गर्म नहीं है। दो मिनट बाद काजू और बादाम का हल्का सा कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। अगर आप हलवे में किशमिश डालना चाहते हैं तो आप उसे अलग से फ्राई करें क्योंकि वह काफ़ी जल्दी पक जाती है। अब हम इसी घी में डालेंगे आटा जिसे हमने हल्का सा ड्राई रोस्ट करके रखा था। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई है। हमें इस समय आटे को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने आटे को पहले ही ड्राई रोस्ट कर लिया था। मुझे आटे को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और आटे का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। जब आटे का कलर हल्का ब्राउन हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे हमारा चीनी वाला पानी। आप बेफिक्र होकर सारा पानी ऐड कर दीजिए, पानी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होगा। पानी ऐड करने के बाद हलवे को ध्यान से हिलाएं ताकि छींटे आपके हाथ पर ना पड़ें। आटे के हलवे को गाढ़ा होने के लिए एक से दो मिनट का समय लगेगा। दो मिनट बाद आपका हलवा बनकर तैयार है। अगर आपको घी कम पसंद है तो आप हलवे को इस समय भी सर्व कर सकते हैं। इस समय हमारा हलवा बिल्कुल भी कच्चा नहीं है क्योंकि हमने आटे को पहले भी ड्राई रोस्ट किया था और बाद में घी में भी भूना है। इस समय हमारा नॉर्मल वाला हलवा बनकर तैयार है। इस समय हलवे में ऐड करेंगे दो चम्मच घी और हलवे को दो से तीन मिनट तक और भून लेंगे। हम हलवे की साइडों पर जितना घी डालेंगे हमारा हलवा उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। आप नेक्स्ट टाइम जब भी हलवा बनाएं इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें।
हमारा हलवा देखने में कितना अच्छा लग रहा है, जैसा कि गुरुद्वारा साहिब में मिलता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट को कट कर कर डाल सकते हैं, मैं साबुत ही डाल रही हूँ। अगर आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। खीर डालने के बाद देखिए हमारा हलवा बिल्कुल भी पैन के साथ नहीं चिपक रहा है और आसानी से घूम रहा है। मैं आपको हलवे की सॉफ्टनेस चेक कराती हूँ। इस तरह से थोड़ा सा हलवा पैन में से बाहर निकाल लेंगे। देखिए हमारा हलवा कितना सॉफ्ट बना है। हमारा हलवा इस समय बनकर तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हम हलवे को एक कटोरी में निकाल लेते हैं। देखिए हमारा हलवा देखने में कितना अच्छा लग रहा है। आप आटे का हलवा अपने घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाने में समय भी बहुत कम लगता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.